Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति और पापों की क्षमा का अनुभव मिले। Bible में Markus दो अध्याय में कई दिन के बाद वह फिर कफरनहूम में आया और सुना गया कि वह घर में है। फिर कितने लोग इकट्ठे हुए कि द्वार के पास भी जगह नहीं मिली और वह उन्हें वचन सुना रहा था। और लोग एक झोले के मारे हुए को चार मनुष्य से उठवाकर उसके पास ले आए। परंतु जब वे भीड़ के कारण उसके निकट ना पहुँच सके तो उन्होंने उस छत को जिसके नीचे वह था खोल दिया, और जब उसे उधेड़ चुके तो उस खाट को जिस पर झोले का मारा हुआ पड़ा था लटका दिया। Yishu ने उनका विश्वास देखकर उस झोले के मारे हुए से कहा, हे पुत्र, tere paap kshama hue। तब कई एक शास्त्री जो वहाँ बैठे थे अपने मन में विचार करने लगे कि ये मनुष्य क्यों ऐसा कहता है, ये तो परमेश्वर की निंदा करता है। परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप क्षमा कर सकता है? Yishu ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उनसे कहा, तुम अपने मन मन में ये क्या विचार, ये विचार क्यों कर रहे हो? सहज क्या है? क्या झोले के मारे से ये कहना कि tere paap kshama hue, या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर? परंतु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृथ्वी पर पाप क्षमा करने का भी अधिकार है, उसने झोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा। और वो उठा और तुरंत खाट उठाकर सबके सामने से निकलकर चला गया। इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बड़ाई करके कहने लगे कि हमने ऐसा कभी नहीं देखा था। तो Prabhu Yishu मसीह किसी के घर में, अ, न्योता पाया था और उस घर में वो वचन सिखा रहा था और बहुत सारे आसपास के पड़ोस के लोग इकट्ठे हो गए और इतने लोग आ गए कि दरवाजे पर इतनी भीड़ आ गई कि लोगों को अंदर आने की अब कोई जगह नहीं थी, रास्ता नहीं था। तो तब चार व्यक्ति एक पैरालाइज्ड व्यक्ति को, झोले से मारा हुआ पैरालाइज्ड व्यक्ति को खाट पर लिए हुए उसको उठाकर चार व्यक्ति ले आए। उन्होंने सुना था कि Prabhu Yishu मसीह कैसे कैसे बीमारों को चंगा कर चुका है।
तो उन्होंने सोचा हमारे इस मित्र या रिश्तेदार को भी Prabhu Yishu ठीक कर देगा। तो उस विश्वास से ये चार व्यक्ति अपने मित्र को लाए थे। मित्र था या रिश्तेदार था। लेकिन जब उन्होंने घर में जाने की कोशिश की तो इतनी भीड़ थी कि पॉसिबल नहीं था कि खाट के साथ उस बीमार को ले जाए। तो उन्होंने घर के छत पे वो चढ़ गए। उन दिनों कच्ची छत होती थी। छत को उधेड़ के उन्होंने इतनी बड़ी, बड़ा छेद बना दिया कि खाट को रस्सियों से उन्होंने नीचे उतारा जहाँ Prabhu Yishu बैठे थे। और जब उनके इस विश्वास को Prabhu Yishu ने देखा और उस झोले से मारे हुए व्यक्ति को देखा, तो जो लोग नहीं देख पा रहे थे वो Prabhu Yishu देख पा रहा था। पहली बात, Prabhu Yishu ने उसके दिल की हालत को देखा। निश्चित रूप से वो शरीर में बहुत पीड़ा में था, निराशा में था, लेकिन जो उसके मन में चल रहा था वो Prabhu Yishu ने देखा। और Prabhu Yishu जानता था कि इससे पहले किस चीज की आवश्यकता है। ये लोग उससे लाए थे कि ये शारीरिक रूप से चंगा हो जाए, कि इसका पैरालिसिस ठीक हो जाए, कि अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। इसी कारणवश ये लोग अपने मित्र को लाए थे। लेकिन Prabhu Yishu उस बीमार को देख के उसे कहता है, हे पुत्र, tere paap kshama hue। हे पुत्र, tere paap kshama hue। लोगों ने सोचा ये कैसा व्यक्ति है, पाप क्षमा ये कैसे करता है, ये तो बढ़ई का बेटा है, खुद बढ़ई है, पाप क्षमा करने का अधिकार इसे किसने दिया ना? लेकिन वो लोग जानते नहीं थे कि वास्तव में ये परमेश्वर मनुष्य का रूप धारण करके यहां पर मौजूद है, कि ईश्वर शरीर में प्रकट हुआ, कि परमेश्वर जो हमारा सृष्टिकर्ता और जीवनदाता है वो मनुष्य का देह धार कर इस पृथ्वी पर आया था, कुंवारी के द्वारा जन्मा था। और आज इस बीमार को कहता है, हे पुत्र, tere paap kshama hue। उस बीमार ने भी सोचा होगा, अरे मैं तो चंगा होने आया और यहां तो पापों की क्षमा मुझे मिली, क्या मैं चंगा होऊँगा या नहीं होऊँगा? और कुछ धर्मगुरु वहाँ बैठे थे, वो भी, वो भी बड़बड़ा रहे थे, अपने मन में कुड़कुड़ा रहे थे कि कैसा आदमी है, परमेश्वर का इंसल्ट कर रहा है, निंदा कर रहा है। और Prabhu Yishu उनके मन की बातों को पढ़ पाता है, हमारे मन की बातों को पढ़ पाता है, खुली पुस्तक की तरह। और Prabhu Yishu ने कहा कि मेरे लिए आसान क्या है, ये कह देना कि tere paap kshama hue, या ये कह देना उठ अपनी खाट उठा और घर चला जा। लेकिन तुम इस बात को जानो कि मेरे पास ये अधिकार है कि मैं पाप क्षमा कर सकता हूँ। इससे पहले मैंने इसके पाप क्षमा किए, क्योंकि अगर ये स्थिति में मर जाता तो ये नरक का दंड भोगता। इसलिए इसको पाप क्षमा की पहले आवश्यकता थी। लेकिन अब ताकि तुम जानो, अब मैं इस झोले के मारे हुए से कह रहा हूँ, उठ, अपनी खाट उठा और घर चला जा। और वो झोले का मारा हुआ, उसके शरीर में नया बल हुआ, नया बल पाया, वो चंगा हो गया, खाट उठाई और घर चला गया। क्योंकि Prabhu Yishu जानता था, सबसे पहले इसको पापों की क्षमा की आवश्यकता थी। इसके मन में भी पछताप था, सोचता रहता था, ये आफत मुझ पे क्यों आई, ये परेशानी मुझ पर क्यों आई। परमेश्वर से ये प्रार्थना करता था, परमेश्वर मेरे पापों को क्षमा कर दे। लेकिन इसको आश्वासन नहीं था मेरे पाप क्षमा हुए या नहीं हुए। लेकिन Prabhu Yishu आश्वासन देता है, जब एक सच, एक व्यक्ति सच्चे मन से, सच्चे हृदय से, पश्चाताप के साथ, टूटे हुए मन के साथ Prabhu Yishu के पास आता है, तो Prabhu Yishu से आश्वासन देता है, हे पुत्र, हे पुत्री, tere paap kshama hue। उसके पास ये अधिकार है क्योंकि उसने क्रूस पर अपना प्राण हम पापियों के लिए दिया, हमारी सजा को अपने ऊपर उठाया, इसलिए उसके पास ये अधिकार है। इतना ही नहीं, वो मृतकों में से तीसरे दिन जी उठा, जीवित है, युगानुयुग जीवित है। इसलिए जब हम उसको पुकारते हैं, उससे प्रार्थना करता है, वो हमारी प्रार्थना सुनता है और उत्तर देता है। तो इसलिए Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए, है ना। कैसे भी पाप क्यों ना हो, Prabhu Yishu क्षमा कर देता है और एक जीवन देता है कि आगे को हम वो पाप ना करें। Prabhu Yishu का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। परमेश्वर आपको आशीष दे।